सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए और उसे दबाने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आने वाले नए वीडियोस की अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे।
दोस्तों, भगवान शिव जी को प्रसन्न करना बहुत ही सरल माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि भगवान शिव सभी देवताओं में सबसे जल्दी प्रसन्न होने वाले देवता है। सोमवार का दिन भगवान शिव जी को समर्पित है और इस दिन भगवान शिव जी की उपासना करना सबसे श्रेष्ठ माना गया है। भगवान शिव जी को बहुत ही सरल उपाय से प्रसन्न किया जा सकता है। शास्त्रों और पुराणों में भी भगवान शिव जी को प्रसन्न करने के बहुत से उपाय बताए गए हैं, जिनसे आप भगवान शिव जी का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। आप इन उपायों को करके अपने जीवन की सभी परेशानियों का समाधान कर सकते हैं। आज हम आपको कुछ सरल उपाय बताने वाले हैं। यदि आप ये उपाय सोमवार के दिन आजमाते हैं तो निश्चित तौर से भगवान शिव जी आपसे प्रसन्न होंगे और आपको अपनी सभी परेशानियों से छुटकारा प्राप्त होगा। तो चले जानते हैं भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए सोमवार के दिन कौन-कौन से उपाय करने चाहिए। आप सोमवार के दिन एक घी का दीपक तैयार करें और उसके अंदर एक लौंग का जोड़ा डाल दे। अब शिव जी के किसी भी मंत्र से शिव जी की आराधना करें, इससे आपकी आर्थिक समस्या दूर होगी। अगर आपको कोई भी शिव मंत्र नहीं आता है तो आप ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप कर सकते हैं। यह मंत्र भी उतना ही प्रभावशाली होता है। सोमवार का दिन भगवान शिव जी का दिन माना जाता है और ये चंद्रमा का भी दिन होता है। आप सोमवार के दिन सुबह के समय जल्दी उठकर भगवान शिव जी के दर्शन करें और शिव चालीसा या शिवाष्टक पाठ कर सकते हैं। यदि आप ये उपाय करेंगे तो इससे भगवान शिव जी आपसे बहुत ही शीघ्र प्रसन्न होंगे और आपकी सभी समस्याओं का हल निकलेगा। अगर किसी व्यक्ति के दाम्पत्य जीवन में परेशानियां उत्पन्न हो रही है, आए दिन किसी न किसी बात को लेकर वाद विवाद हो रहा है या फिर विवाह में किसी प्रकार की कोई बाधा उत्पन्न हो रही है, तो इसके लिए सोमवार की सुबह गौरी शंकर रुद्राक्ष शिव जी के मंदिर में अर्पित करें। इससे आपकी ये समस्या दूर होगी। अगर आप सोमवार के दिन सुबह के समय बेलपत्र पर सफेद चंदन की बिंदी लगाकर अपनी मनोकामना बोलकर शिवलिंग पर अर्पित करते हैं तो इससे आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है।
आप सोमवार के दिन सुबह के समय किसी शिव मंदिर में जाए और शिवलिंग पर दूध अर्पित करें, परंतु आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि आप ये दूध किसी तांबे के बर्तन में लेकर जाए और इस दूध को श्रद्धापूर्वक अपने व्यवसाय के स्थान पर छिड़क दे और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करे। यदि आप ये उपाय अपनाते हैं तो इससे आपको अपने व्यवसाय में बढ़ोतरी हासिल होगी और आपको व्यवसाय में सफलता मिलेगी। अगर आप अपने जीवन में धन से जुड़ी हुई परेशानियों को दूर करना चाहते हैं तो इसके लिए आप रुद्राक्ष की माला से ओम नमो धनदाय स्वाहा इस मंत्र की ग्यारह माला जाप करें। इससे आपके जीवन में जो भी धन से जुड़ी हुई समस्या उत्पन्न हो रही है, वो दूर होगी और आपको धन में लगातार वृद्धि होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखे।